प्रदेश में कोरोना की रफ्तार कुछ कम हुई है लेकिन अभी भी काफी साउधानी बरतने की जरूरत है यससे इसके चैन को तोड़ा जा सके और इसके संक्रमन को रोका जा सके साथी आने प्रदेशों से प्रदेश में आ रहे लोगों की पर सतत निगरानी की अत्यांता और शक्ता है यससे कोई भी संक्रमन प्रदेश में प्रवेश ना कर सके जिससे संक्रमन न पढ़े जिसका ध्यान रखते हुए बलरामपुर जीले के लास्ट धनवार बॉर्डर पर सरगुजा कमिशनर जी, किंडो आई जी, आरपी साय के दोरा बलरामपुर रामान उचकंच जीले के लास्ट धनवार बॉर्डर पर इस से कोविद नाइटीन जांच नाका का निरेक्शाड किया गया और वाहाँ पास्तित अधिकारी करमचारियों को उत्तरप्रदेश से आने बारे ग्रामीरों के बारे में जानकारी ली गए और बोला गया कि जो भी व्यक्ति उत्तरप्रदेश से आ रहा है उसका कोविद नाइटीन जांच करके ही बलरामपुर जिले में प्रवेश कराना ह और उत्तरप्रदेश से आने वालों की बनी हुई रेजिस्टर सूची का उलोखन किया और कहा कि लापरवाही बरदास से नहीं की जाएगी इस दोरान बलरामपुर पुलिस अधिक्षक रामक्रस ने साहू वार्रफ नगर जनपस्तियो वेत्रकाश पांडे बसंत पुर्थ प्रभारी राजकुमार लहरे वार्रफ नगर चौकी प्रभारी केपि सिंग अने पुलिस कर्मी उपस्तित भी रहे और उत्ताप्रदेश से आने वाले लोगों के बारे में जान सहीद आयमे जानकारी से वरिष्ट आधिकारी सन्टूष्ट नजर आई और इसी मश्ताधि स कारी करने को कहा सर्गुजा संभागी ये ब्यूरू आनंद मिश्वाखी रिपॉर्ट